चलो गाईज, अब मैं आप सभी अपनी लाइफ की वो जर्नी बताता हूँ कर रहे हो, तो आप भी अपनी वीडियो में इतनी अच्छी एडिटिंग कैसे कर सकते हो, वो भी अपना मुबाईल यूज करके, आपको कोई भी लैप्टोप की जुरूरत नहीं पड़ेगी, कोई भी आपको कंप्यूटर की जूरत नहीं पड़ेगी, सिरफ आप अपना वीडियो को इंट्रस्टिंग बना सकते हो, अगर आपकी वीडियो इंट्रस्टिंग होगी, तो आपकी वीडियो का ओडियेंस रिटेंशन भड़ेगा, अगर ओडियेंस रिटेंशन भड़ेगा, तो आपकी वीडियो का इंप्रेशन इंक्रीज होगा, इंप्रेशन इंक् स्ट्राइब सब् currencies हों कि आप एसी एडिटिंग कैसे कर सकते हो अपना मुबाइल उज्ज meny चलता हूं और वहाँ पर आप सब्भी को सिखाता हूं कि आप एसी का सकते हूं मैं अप सब्बी को सिरफ एक वीडियो का एक जेम्पल application को open कर रख है तो अगर आपके phone में काई master application नहीं है play store से जाके download कर लेना install कर लेना जैसे कर लोगे यहाँ पर open करोगे create new को option मिलेगा तो create new पर जैसे click करोगे सबसे पहला option आपको मिलेगा उसको select करके next बटन पर click कर देना इस तरह का आपका interface देखने को मिलेगा अब मैं आप सभी को उसी भाई की वीडियो लेके आप सभी को example दूँगा वीडियो editing करना सिखाऊँगा कि उसने अपनी वीडियो कैसे editing की जैसे मैं आप सभी को सिखाऊँगा तो उसी तरीके से आपको अपनी वीडियो editing करनी है जैसे मैं आप सभी को इसमें बताऊंगा तो उसी तरीके से आपको editing करनी है जैसे आप अपनी video सूट कर लोगे vlogging की video सूट कर लोगे तो आपको यहाँ पर media वाले option में आके अपनी camera वाले में जाके वो video select कर लेनी है तो चलिए मैं आप सभी को उस भाई की वीडियो पे ले चलता हूँ और एडिटिंग करना सिखाता हूँ तो यहाँ पर मैंने पहले से जो है एक प्रोजेक्ट बना रहा है तो यहाँ पर मैं इसकी play करके दिखाता हूँ कि किस तरह की editing इसने अपनी वीडियो में की है तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हो यहाँ पर तीछे बादल चलते हुए नजर आ रहे हैं जैसे बन जाएगा जैसे अपर आपको पिल्जियो प्लेड आपको सेड़ है त्री डोट पे आपको क्लिक करना है दों देखने को मिलेंगेstar duplicate डूपलिकेट हैज theory तो डूपलिकेट हैज लेयर वाले पे क्लिक करोगे तो नीचे आपकी लेयर बन जाएगी तो जैसे ही लेइर बन जाएगी तो आपको उपर वाली य को select करना है और इसको delete कर देना आपको delete देख सकते हो इस तरह से मैं delete कर दूँगा तो मेरी उपर वाली layer delete हो गई है अब मेरे को इसके पीछे जो है बादल चलाने है बादल कैसे चलाने है मैं आप सभी को दिखाता हूँ बादल आपको कैसे चलाने है तो आपको बादल वाली स्काई वाली images डाउनलोड करनी है मैं वीडियो के end में आप सभी को बताऊंगा कि ये सारी images, sorry, वीडियो कहां से डाउनलोड करनी है जो आप अपनी वीडियो में यूज कर सेखे हो वो भी बिल्कुल free वीडियो के end में ये भी आप सबी को बता दूँगा तो मैंने पहले से जो मैंने पहले से जो है X-Sky की वीडियो डाउनलोड कर रखे तो आपको मीडिया वाले उप्षन में आना है जैसे डाउनलोड करोगे तो आपको पीछे कुछ भी बादल चलते नहीं नजरा रहे आपको पीछे बादल कैसे चलाने है बिल्कुल ध्यान से सीखना नीचे वाली लेयर आपको स्लेक्ट करनी है स्लेक्ट जैसे ही करोगे काफी सारे उप्षन देखनी को मिल जाएगे थोड़ा सा उपर करना क्रोमा की ओप्षन मिलेगा क्रोमा की पे जैसे क्लिक करोगे इनेबल करोगे तो इस तरह से आपके वो पीछे बादल दिखने लग जाएगे अब यह थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा तो इसको अच्छा आप इस तरह से थोड़ा सा स्लेक्ट कर लेना और अच्छा बना लेना इस तरह से आप थोड़ा से इसको अच्छा बना लेना तो जैसे आपका यह थोड़ा सा अच्छा लग जाए तो यहाँ पर यह आपका स्लेक्ट हो गया अब मैं प्ले करके दिखाता हूँ यह देख सकते हो पीछे बादल चलते नजर आ रहे होंगे आपको यह देख सकते हो पीछे तो इस तरह से आप कुछ भी अपने पीछे चला सकते हो प्रोमा की का यूज करके कुछ भी मतलब की बादल की जंगा अगर कुछ और लगाना चाहते हो कुछ भी लगाना चाहते हो तो वो लगा सकते हो अब इस भाई ने पीछे Adsense Pin लगा रख है जैसे आपके चैनल पर भी Adsense Pin आएगा तो आप भी इसी तरह से editing कर सकते हो और अपने पीछे Adsense Pin लगा सकते हो अगर आप कहीं भी vlogging लोगिंग सूट करने जाओगे पहाड़ों में अच्छा सा vlog सूट करने जाओगे तो इसी तरह से आप अपने पीछे बादल चला सकते हो पकसी उड़ा सकते हो मैं आप सुभी को बताता हूँ अब इस भाई ने अपने पीछे Adsense Pin लगा रख है अब इसको फोड़ा सा पकड़के इस तरह से बढ़ा कर लेना है अब इसको आपको जो है चोरस मलब की गोल-गोल बनाना है जो गोल-गोल कैसे बनाना है आप सभी को सिखाता हूँ इसको Select करना है और यहाँ आपको cropping वाले option में आना है Mask वाले option को Enable करना है Save option में आके इसको select कर देना है और टिक मत देख कितना अच्छा भी यह लग रहा है अब इसको पीछे की तराफ आपको लेके जाना है पीछे कैसे लेना है यहाँ पर इसको select करना है इस layer को 3 dot पर आपको click करना है 3 dot पर जैसे click करोगे send to back कर देना है send to back जैसे करोगे इसको अपने हिसाब से यहाँ पर आप select कर देना अपने हिसाब से जैसे आपको select करना है इस तरह से आप send to back कर सकते हो तो अगर आपको पूरी वीडियोस पर लेके आना तो पकड़के इसको select करके पूरी वीडियोस पर भी इस तरह से आप कर सकते हो तो यहाँ पर मैं फिर से प्ले करके दिखाता हूँ आपको यह देख सकते हो दोस्तों कितना अच्छा अट्रेक्टिव यह लग रहा है पीछे बादल भी चल रहे हैं और यह एडसेंस पिन भी आपका लग चुका है अब इसने अपनी वीडियो में पक्सी भी उड़ा रखे हैं तो मैं पक्सी उड़ा के भी आप सभी को सिखा देता हूँ लेयर वाले उप्सन में आना है जैसे आप डाउनलोड कर लोगे पक्सी की वीडियो तो आपको मैं डाउनलोड करना सिखा दूँ आप तो media वाले option में आना है, download वाले option में आना है और यहाँ पर मैंने पक्सी की जो है green screen ले रखी है तो यह green screen आ चुकी है, मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ और फिर से वो ही इस layer को select करना है, chroma वाले keep आना है, enable इसको कर देना है और आपके ये पक्सी भी जो है उड़ने लग जाएंगे मैं आप सभी को दिखाता हूँ ये देख सकते हो पीछे पक्सी उड़ते नजर आ रहे हैं तो कितने अट्रेक्टिव लग रहे हैं दोस्तो आप सभी सोच सकते हो कितने अट्रेक्टिव दोस्तो पक्सी ये देख सकते हो फिर से मैं प्ले करके दिखाता हूँ ये देखो पीछे पक्सी आ रहे हैं बादली रहे हैं यार कितना अट्रैक्टिव वीडियो बन जाता है भाई सोच नहीं सकते इतना अच्छे एडिटिंग आप इस तरह से कर सकते हो अब यहां मैंने विल्कुल आपको बादल लगाना भी जिकाया एडिसन पीछे बैक कैसे लगाना है पक्सी कैसे लगाने है सारा कुछ इस वीडियो में बना है जैसे आप अपनी वीडियो बना लोगे अगर आप वीडियो की अच्छे एडिटिंग कर लोगे वीडियो बन जाएगी सेव कैसे करनी है उपर राइट साइड में क्रोस का उप्षन मिलेगा क्रोस पे जैसे क्लिक करोगे यहां से आप कोई भी रैजुलेशन सेलेक्ट सेकते हो 720, 180 पे कर सकते हो जो भी कर सकते हो सेव वाले बटन पे जैसे क्लिक करोगे यह वीडियो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी अब बारी हाज आती है कि यह वीडियो आपको कहां से डाउनलोड करनी है वो मैं आप सभी को सिखा देता हूँ तो इन वीडियो को डाउनलोड करने के लिए आपको अपने गूगल क्रोम में आ जाना गूगल क्रोम में लिखना आपको फ्री स्टोक वीडियो जैसे आप फ्री स्टोक वीडियो परोगे इस पे सर्च करोगे तो आपके सामने website आजाएगी इस website पे आपको उजाज है मान लीजिए आपको sky की वीडियो चाहिए तो मैं sky यहाँ पर लिख देता हूँ और सर्च करता हूँ जैसे sky की वीडियो आप सर्च करते हूँ देख सकते हूँ कितनी सारी sky की वीडियो आपके पास आजाएगी जो भी आपको sky की वीडियो अच्छे लगे वो डाउनोड कर सकते हो अब sky की वीडियो आपने डाउनोड करना सीख लिए यहाँ से बिल्कुल फ्री आपको मिल जाएगी अब आपको birds की green screen चाहिए तो यहाँ पर आप सभी लिख सकते हो bird, sky, bird, green screen, free video तो जैसे ही आप लिखोगे आप सभी के सामने नीचे website आजाएगी काफी सारी इसमें आपको बिल्कुल free मिल जाएगी जो भी आप लेना चाहते हो बिल्कुल free मिल जाएगी जैसे इस पर मैं click करता हूँ तो जैसे website पर click करोगे यहाँ पर आप सभी को नीचे बहुत सारी birds की birds की green screen मिल जाएगी जितनी चाहो जो भी birds की आप लेना चाहते हो यहाँ पर आप सभी ले सकते हो green screen की यहाँ पर आप सभी देख सकते हो सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाएगा सब कुछ आपको फ्री में डाउनलोड मिल जाएगा कोई भी copyright आपकी वीडियो पर नहीं आएगा जो भी चाहो वो हो लेना चाहते हो वो सब कुछ यहाँ पर आप अपनी वीडियो में लगाने के लिए डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों बिल्कुल फ्री कोई भी कोपिराइट आपकी वीडियो में नहीं आएगा तो दोस्तों मैंने आप सभी को अपनी मुबाइल स्क्रीन में एक एक चीज स्टेप बाइ स्टेप समझाई है कि कैसे आप अपनी वीडियो को एडिटिंग कर सकते हो व्लोगिंग चैनल के लिए अगर आप भी व्लोगिंग चैनल बनाना सोच रहे हो तो इस तरह के अगर एडिटिंग करके अपनी वीडियो को बनाओगी तो आपकी वीडियो बहुत ज़्यादा अट्रेक्टिव लगेगी आप भी अपने यूटूब चैनल को बहुत जल्दी से ग्रो कर सकते हो इस तरह से एडिटिंग करके मैंने एक एक चीज आप सभी को समझाई है यहां तक आप सभी को ये भी बताया कि आप इन वीडियो को कहां से डाउनलोड कर सकते हो वो भी बिल्कुल फ्री कोई भी कोपी राइट आपकी वीडियो पे नहीं आएगा तो इस तरह से एडिटिंग करके आप अपनी वीडियो बहुत अच्छी अट्रेक्टिव बना सकते हो बहुत अच्छी बना सकते हो तो जल्दी से अगर आपके माइंड में है कि आम भी एक व्लोगिंग का चैनल बनाना चाहते है तो आप भी व्लोगिंग का चैनल बना के इस तरह से editing करके अपनी वीडियो को बिल्कूल attractive बना सकते हो audience retention बढ़ता है इस चीज से अगर आप अच्छी editing करोगे audience retention बढ़ता है दोस्तों सही बात है editing से video में मतलब कि अच्छी बन जाती है जान आ जाती है वीडियो के अंदर अगर आप इतनी अच्छी editing करोगे तो दोस्तों यहाँ पर अगर वीडियो थोड़ी सी भी आपको अच्छी लगी एक like जुरूर कर देना एक like क्योंकि मेरे को भी motivation मिलता कि जब आप वीडियो पे like करते हो तो मेरे को लगते हैं आप मेरी वीडियो पसंद कर रहे हो तो यार वीडियो को like कर देना और इसी तरह से interesting वीडियो देखने के लिए चैनल को red button पे click करके subscribe कर लीजिए अगर चैनल पे बिल्कुल new हो और bell notification को on कर लेना इसी तरह से interesting वीडियो देखने के लिए तो मिलते हैं next वीडियो में और अच्छी वीडियो के साथ तब तक लिए दुस्तो जैहीं जै वारत